Hi, welcome to computer screen. हम पढ़ रहे हैं आपके class 9th की साइंस बुक का पेज नंबर 24। इसी पेज नंबर से हमें ये वीडियो स्टार्ट करना है। This is chapter number 2, is matter around us pure. ये आपके class 9th के साइंस का सिलेबस है और ये आखिरी पार्ट है जो आज हम स्टार्ट कर रहे हैं इस वीडियो में, ठीक है। इसके पहले के जितने भी पार्ट्स हैं उनकी लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, तो फटाफट जाकर आप चेक कर सकते हो, देख सकते हो इन वीडियोस को। उन वीडियोस को देखने के बाद ही आपको ये लास्ट पार्ट समझ में आने वाला है। ये जो पार्ट होने वाला है ये पूरा फैक्चुअल पार्ट होने वाला है, इसमें कुछ ऐसी चीजें नहीं है, कोई प्रोसेस, कोई फेनोमेना, ऐसा कुछ नहीं है, बस फैक्चुअल चीजें हैं, बस याद रखो, जैसे फिजिकल चेंज, केमिकल चेंज क्या होते हैं, ठीक है, तो ये पढ़ेंगे हम। अच्छा, अगर आपने पार्ट थर्ड पढ़ा होगा, अच्छे से पढ़ा होगा, तो उसी से रिलेटेड कुछ इन टेक्स्ट क्वेश्चंस हैं, अ, जो हम इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले पढ़ेंगे। एक एक करके मैं क्वेश्चंस पूछूँगा, क्वेश्चन समझाऊँगा, आप आंसर खुद कर लोगे, ट्रस्ट मी। चलो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि भाई क्या कह रहे हैं क्वेश्चंस ये। चलो क्वेश्चन नंबर 1 क्या पूछ रहा है, ध्यान से देखो। How will you separate a mixture containing kerosene and petrol. आपको अगर एक मिक्सचर दे दिया जाए, मिट्टी का तेल और पेट्रोल अगर आपको मिलाकर दे दिया जाए किसी डब्बे में, तो आप उसे कैसे अलग करोगे? मिट्टी के तेल को कैसे अलग करोगे, पेट्रोल को कैसे अलग करोगे? अच्छा, एक चीज और दिया गया है कि भाई मिट्टी के तेल और पेट्रोल के बॉइलिंग पॉइंट में 25 केल्विन से ज्यादा का फर्क है। ये तो आसान कर दिया इसने। मैंने आपको पहले भी बताया था भाई कि ऐसे दो लिक्विड्स जिनके बॉइलिंग पॉइंट में 25 केल्विन से ज्यादा का फर्क हो, कौन से प्रोसेस से अलग किए जाते हैं? फटाफट बताओ, देख लो। नंबर 1 है simple distillation, fractional distillation, crystallization या none of the above. Yes, obviously हमारा ए वाला ऑप्शन सही है। सिंपल डिस्टिलेशन का ये जो फिगर दिया है आप ये देख ही सकते हो। यहाँ पर होता क्या है कि हम केरोसिन और पेट्रोल के मिक्सचर को इसमें डालेंगे, तो भैया जो सबसे जल्दी बॉईल होगा, इसमें केरोसिन और पेट्रोल में बॉइलिंग पॉइंट पेट्रोल का कम है, तो पेट्रोल हमारा वैपर बनके अलग डिब्बे में आकर कलेक्ट हो जाएगा और इस प्रोसेस को हम सिंपल डिस्टिलेशन कहते हैं, ठीक है। तो भाई मिट्टी के तेल और पेट्रोल को हम सिंपल डिस्टिलेशन मेथड से अलग कर सकते हैं। आपको मैं बता दूँ कि जो केरोसिन का बॉइलिंग पॉइंट है वो लगभग 300 डिग्री सेल्सियस का है और वहीं पर जो पेट्रोल का बॉइलिंग पॉइंट है वो लगभग 210 डिग्री सेल्सियस का है, ठीक है। तो फर्क है इनमें। चलो आगे चलते हैं question number 2। This is question number 2। Question number 2 में भाई 3 सेक्शंस हैं। सबसे पहला क्वेश्चन पूछ रहा है कि name the technique use to separate curd from butter, यानी आपको अगर दही के अंदर से मक्खन यानी बटर को अलग करना है तो कौन से प्रोसेस का यूज करोगे? सेंट्रीफ्यूगेशन, चर्निंग, रोलिंग या एवापोरेशन? फटाफट बताओ। इस फिगर को देखो और शायद याद करोगे गांव में तुमने देखा होगा तुम्हारी दादी माँ दही के अंदर से मक्खन यानी बटर को कुछ ऐसे ही निकालती होंगी। ये जो लकड़ी का तुम्हें एक अजीब सी चीज दिख रही है ना, इसको हम चर्नर कहते हैं। क्या कहते हैं? चर्नर कहते हैं। जब इस चर्नर को इस मटके के अंदर गोल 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 घुमाया जाता है ना, तो जो बटर यानी मक्खन होता है वो ऑटोमेटिक ऊपर आकर इकट्ठा हो जाता है। इस प्रोसेस को हम क्या कहते हैं? इस प्रोसेस को हम सेंट्रीफ्यूगेशन कहते हैं। सेंट्रीफ्यूगेशन यानी क्या होता है? गोल गोल घुमाना, ठीक है। तो अगर हमें दही के अंदर से बटर निकालना है तो हम सेंट्रीफ्यूगेशन प्रोसेस का यूज करते हैं। I hope समझ में आया, बिल्कुल समझ में आ गया होगा। क्वेश्चन नंबर टू, इसी का सेक्शन टू है ये कि भाई अगर हमें समुद्र के पानी के अंदर से नमक को निकालना है, नमक को अलग करना है, कौन से प्रोसेस का यूज करोगे तुम? क्रोमेटोग्राफी का यूज करोगे, सब्लिमेशन का या एवापोरेशन का? फटाफट बताओ यार। क्रोमेटोग्राफी तो बिल्कुल नहीं, क्यों? क्योंकि क्रोमेटोग्राफी कलर्स को अलग करने के लिए किया जाता है, ठीक है। सब्लिमेशन, सब्लिमेशन का मतलब होता है सॉलिड से डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाना, तो ये भी नहीं होगा क्योंकि भाई समुद्र का पानी डायरेक्टली गैस में थोड़ी चेंज होता है, समुद्र का पानी तो खुद ही लिक्विड है, ठीक है। तो एवापोरेशन मेथड से, जी बिल्कुल सही है, समुद्र के पानी को हम क्या करते हैं, जो समुद्र के बगल में बड़े-बड़े खेत होते हैं ना, उनके अंदर हम समुद्र के पानी को ले आते हैं, खेतों में हम क्यारी बनाते हैं, ऐसे छोटी-छोटी क्यारी बनाते हैं, फिर इसमें समुद्र का पानी भर देते हैं। कुछ दिन बाद क्या होता है, पानी तो एवापोरेट हो जाता है, वेपर बन के गायब हो जाता है और नमक हमारा वहीं नीचे हमें मिल जाता है, तो हम कलेक्ट कर लेते हैं। देख रहे हो फिगर में, इस प्रोसेस को हम एवापोरेशन कहते हैं। नाउ इसी क्वेश्चन का थर्ड सेक्शन है यहां पर कि भाई अगर हमें नमक यानी इंप्योर सॉल्ट के अंदर से कैम्फर यानी कपूर को निकालना है तो कौन सा प्रोसेस यूज करोगे तुम? मैं आपको बता दूं कि जो आपके घरों में पूजा करने के लिए कैम्फर यानी कपूर आता है ना, उसको हम इंप्योर सॉल्ट से अलग करके तब कैम्फर बनाते हैं, ठीक है। तो भाई इंप्योर सॉल्ट से अगर तुम्हें कैम्फर को अलग करना है, कौन से प्रोसेस का यूज करोगे? क्या क्रोमेटोग्राफी से काम हो जाएगा? बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं। क्रोमेटोग्राफी कलर्स को अलग करने के लिए यूज होता है। क्या सब्लिमेशन से काम हो जाएगा? सब्लिमेशन क्या होता है? सॉलिड से डायरेक्टली गैस में चेंज हो जाना। याद करो जो आपका कैम्फर होता है, कपूर होता है, वो रहता तो दिखता तो सफेद सफेद सॉलिड है, जैसे ही हम इसे जलाते हैं तुरंत गैस में चेंज हो जाता है, ठीक है। तो भाई सॉलिड से गैस में चेंज कौन होता है? कैम्फर होता है। तो कैम्फर को कौन से प्रोसेस से अलग किया जा सकता है?
सब्लिमेशन प्रोसेस से। ये देखो, ये सब्लिमेशन प्रोसेस है। यहाँ पर देख रहे हो सॉल्ट और कैम्फर का मिक्सचर रखा गया है। जैसे ही हम गर्म करते हैं ना, ये कैम्फर ऑटोमेटिकली गैस में कन्वर्ट हो जाता है। इसको जाना तो बाहर होता है, लेकिन बाहर हमने यहाँ बंद कर रखा है इसका मुंह, जिसकी वजह से ये यहाँ पहुंचते पहुंचते ठंडा हो जाता है और यहीं चिपक जाता है, वापस सॉलिड में बन जाता है। ठीक है, तो भैया इस तरीके से हम सॉल्ट और कैम्फर को अलग करते हैं। इस प्रोसेस को हम सब्लिमेशन प्रोसेस नाम देते हैं। ठीक है, चलो द लास्ट क्वेश्चन इज कि what type of mixtures are separated by crystallization. Crystallization हमने पार्ट थर्ड यानी इसके पहले वाले पार्ट में पढ़ा था, लास्ट में पढ़ा था एकदम। क्रिस्टलाइजेशन टेक्निक से तुम किस तरीके के मिक्सचर्स को अलग कर सकते हो। चलो मैं तुम्हें दो एग्जांपल देता हूं। नंबर वन की जो हमारा कॉमन सॉल्ट सोल्यूशन होता है, कॉमन सॉल्ट सोल्यूशन यानी अगर आपने पानी के अंदर क्या मिला दिया है, नमक मिला दिया है, तो उसको पानी को नमक को कैसे अलग करोगे, क्रिस्टलाइजेशन मेथड से अलग करोगे। ठीक है, दूसरा आ, आ, एक जो हमारा प्योर कॉपर सल्फेट सोल्यूशन होता है, प्योर कॉपर सल्फेट सोल्यूशन, ये भी किससे मिलता है हमें, सल्फेट सोल्यूशन, यानी इम्प्योर कॉपर सल्फेट सोल्यूशन से प्योर कॉपर सल्फेट सोल्यूशन के अलग करने के प्रोसेस को भी हम क्रिस्टलाइजेशन मेथड से ही करते हैं। ये, ये क्या है, ये प्योर कॉपर सल्फेट सोल्यूशन ही है, प्योर कॉपर सल्फेट सोल्यूशन है। ठीक है, तो दो एग्जांपल मैंने दे दिया है। मतलब कॉमनली अगर आपसे कोई पूछे कि भाई क्रिस्टलाइजेशन मेथड से कौन से तरीके के मिक्सचर्स अलग किए जाते हैं, तो आप ऐसे कह सकते हो सॉलिड लिक्विड मिक्सचर। सॉलिड, जितने भी सॉलिड लिक्विड मिक्सचर होते हैं वो इसी क्रिस्टलाइजेशन मेथड से अलग किए जाते हैं। तो आई होप आपको इंटेक्स्ट क्वेश्चन बहुत अच्छे समझ में आ गए होंगे। Let's get forward.
Hi, in this rapidly changing world जहां पर सब कुछ बदल रहा है, कोर्सेज बदल रहे हैं, पढ़ाई बदल रही है, सबसे बड़ा डाउट तो ये है कि जो आज हम पढ़ रहे हैं कहीं वो भी ना बदल जाए, कहीं वो भी हमें कल काम आना बंद हो जाए। क्या आज जो हम पढ़ रहे हैं कल वो हमें हमारे लिए पैसे कमा कर देगा या नहीं देगा? सबसे बड़ी डाउट ये है ना। तो क्यों ना कुछ ऐसा सीखें जो डेफिनेटली हमें कल पैसे कमा कर देगी। कुछ स्किल सीखते हैं, कुछ नई स्किल सीखते हैं, और वो भी अगर फ्री में मिल रही हो तो कौन नहीं सीखना चाहेगा। जी हाँ, Educational Hix के ढाई लाख सब्सक्राइबर होने पर मैं आप सभी के लिए एक बहुत ही धमाकेदार कोर्स, और वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट लेकर आ रहा हूं। वैसे ई लर्न मार्केट की वेबसाइट पर अगर आप जाओगे तो आपको ये कोर्स लगभग चौदह सौ पचहत्तर रुपए का है, लेकिन मैं आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट प्रोवाइड करवा रहा हूं, क्योंकि भाई हमारे ढाई लाख सब्सक्राइबर्स, ढाई लाख मेंबर्स पूरे हुए हैं यार। तो आपको करना क्या है, नीचे फटाफट इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक वेबसाइट मिलेगी और आपको उस वेबसाइट पर क्लिक करना है। बगल में जैसा पेज ओपन होकर आ गया है ना, बिल्कुल वैसा ही पेज आपके लिए ओपन होकर आ जाएगा। आपको क्या करना है, एनरोल नाउ पर क्लिक करना है। जैसे ही आप एनरोल नाउ पर क्लिक करते हो ना, तो आपको रजिस्टर करने को बोलेगा। मैंने रजिस्टर कर रखा है। रजिस्टर करने के बाद आप सीधा पेमेंट वाले ऑप्शन पे आ जाओगे। आप देख रहे हो चौदह सौ पचहत्तर रुपए का कोर्स है ये। आपको बस क्या करना है, एक कूपन कोड डालना है, EDUHIX, EDUHIX, ठीक है। EDUHIX जैसे आप अप्लाई करते हो, देख रहे हो आप, ये कोर्स पूरा जीरो रुपए का हो गया है। सीधा स्टार्ट लर्निंग पर आप क्लिक करो और ये कोर्स आपके लिए फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल है। इसमें आपको लगभग 27 प्लस वीडियोस मिलेंगी, 10 आवर्स प्लस कंटेंट है और बहुत सारी एक्सपीरियंस फैकल्टीज ने ना MS Excel को बिगिनिंग लेवल से लेकर एडवांस लेवल तक आपके लिए समझाया है। तो यार आप अगर 6, 7, 8, 9, 10 या किसी भी क्लास में हो ना, तो MS Excel जरूर सीख सकते हो और बिल्कुल मास्टरी कर सकते हो इसमें, क्योंकि भाई MS Excel कहीं पर भी काम आता है। आप अगर आगे चलकर अकाउंटेंट की जॉब करना चाहते हो, किसी भी कंपनी में जॉब करना चाहते हो ना, तो आपको MS Excel की जरूरत जरूर पड़ेगी। फटाफट जाओ, एफिलिएट लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखी है। मेरे कूपन कोड EDUHIX को जरूर क्लिक करना, क्योंकि बिना कूपन कोड के आपको ये 1475 पे करने पड़ेंगे, ठीक है। फटाफट जाओ, लिंक पर क्लिक करो और
इंटेक्स्ट क्वेश्चंस तो तुमने कर लिए, अब अगले इंटेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए भी तैयार हो जाओ, क्योंकि उसके लिए हमें पढ़ना पड़ेगा इस वीडियो का पहला टॉपिक, टॉपिक नंबर 2.4। और इस टॉपिक में मैं आपको बताऊंगा कि भाई फिजिकल चेंजेस तुम किसे कह सकते हो और केमिकल चेंजेस किसे कह सकते हो। देखो तुम्हें क्वेश्चंस कैसे पूछे जाएंगे इस टॉपिक से, ये देखो आप देख सकते हो, अलग-अलग एग्जाम्पल्स दिए होंगे और आपको बताना पड़ेगा कि भाई कौन से फिजिकल चेंजेस हैं और कौन से केमिकल चेंजेस हैं, ठीक है। तो मैं आपको एक वर्ड बताता हूं, ये आपको हेल्प करेगी पहचानने में कि कौन सी चीज फिजिकल चेंज है और कौन सी चीज केमिकल चेंज है। देखो कोई चीज फिजिकल चेंज तब होती है जब हम उसे रिवर्स कर सकें, यानी फिजिकल चेंज को हम रिवर्सिबल चेंजेस भी कहते हैं, ठीक है। ये ऐसे बदलाव होते हैं जिनको हम दोबारा चेंज कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं आपको दूं तो आइस यानी बर्फ जो होता है, भाई बर्फ पिघलने के बाद पानी बन जाता है, वाटर बन जाता है, बिल्कुल बन जाता है। अच्छा, वाटर को जब ठंडा करोगे तो वो वापस बर्फ तो बन जाता है ना, बिल्कुल बन जाता है यार। तो ये क्या है, ये एक तरीके का रिवर्सिबल चेंजेस है। और आइस को वाटर में कन्वर्ट करना या वाटर को आइस में कन्वर्ट करना, ये एक तरीके का फिजिकल चेंज है। अब अपन समझेंगे कि केमिकल चेंज क्या होता है। केमिकल मतलब इररिवर्सिबल, केमिकल चेंजेस मतलब इररिवर्सिबल चेंजेस जिसे हम वापस ना कर सकें। जैसे बर्निंग ऑफ पेपर हो गया, बर्निंग, बर्निंग ऑफ पेपर। अगर तुम किसी कागज को जला दे रहे हो तो क्या उस कागज की राख से तुम वापस उस पेपर को ला सकते हो क्या? नहीं ला सकते ना। ऐसे चेंजेस इररिवर्सिबल चेंजेस होते हैं, इसलिए इन्हें हम केमिकल चेंजेस का नाम देते हैं। समझ में आ गया होगा फिजिकल चेंज क्या है और केमिकल चेंज क्या है। अरे यार मैं तुम्हारा वाला एग्जांपल देता हूं। कोई लड़की है, लड़की तो देखी होगी, क्या बात है, देखी होगी ना। तो भाई लड़की को देखते हो तो क्या देखते हो? लड़की सुंदर है, क्यूट है, लिप्स ऐसे हैं, बाल ऐसे हैं, तो ये सभी लड़की की क्या है, फिजिकल प्रॉपर्टीज है। क्या है? फिजिकल प्रॉपर्टीज है, यानी बाहरी रंग रूप है इसका ऐसा, ठीक है। अब लड़की बोलेगी तब तो पता चलेगा ना कि वो कितना प्यारा बोलती है या झगड़ालू है। ये इस लड़की की केमिकल चेंजेस कहलाएंगी, जो अंदर की बात है। अंदर की बात यानी केमिकल चेंजेस, बाहर की बात यानी फिजिकल चेंजेस, ठीक है। चलो अब मैं तुम्हें अंतर बताता हूं कि फिजिकल और केमिकल चेंजेस होते क्या हैं। To understand the difference between a pure and a mixture substances, अगर आपको ये पता लगाना है कि कौन सी चीज पूरी तरीके से शुद्ध है या कौन सी चीज मिलावटी है, इसके लिए आपको ये पता होना जरूरी है कि फिजिकल और केमिकल चेंजेस किसे कहते हैं। हालांकि आपको पता तो चल ही गया होगा अब तक, लेकिन फिर भी मैं आपको क्लियर कर देता हूं कॉन्सेप्ट। आपने इसके पहले वाला जो चैप्टर था, chapter number 1 matter in our surrounding, उसमें मैंने आपको सिखाया था, क्या सिखाया था? About few physical properties of matter. Matter यानी हमारे अगल-बगल जितनी चीजें हैं सब मैटर कहलाती हैं, चाहे वो तुम्हारा टेबल हो, चेयर हो, टीवी हो, फैन हो, जो कुछ भी है सब मैटर है। मैंने आपको बताया था कि भाई जितने भी मैटर होते हैं उनकी कुछ फिजिकल प्रॉपर्टीज होती हैं, आ, उनका कुछ बाहरी रंग रूप होता है, जैसे उनका कलर अलग-अलग हो सकता है, हार्डनेस, कोई चीज हार्ड हो सकती है, कोई सॉफ्ट हो सकती है, उनका मेल्टिंग पॉइंट अलग-अलग हो सकता है, बॉइलिंग पॉइंट अलग-अलग हो सकता है। ये हमने ऑलरेडी चैप्टर नंबर 1 में पढ़ रखा है, ठीक है। अब ये जितनी भी प्रॉपर्टीज हम बाहर से देखते हैं, the properties that can be observed and specified, मतलब ऐसे गुण, ऐसी प्रॉपर्टीज जो हमें बाहर से ही दिख जाएं, जैसे किसी चीज का कलर, कोई चीज हार्ड है या सॉफ्ट है, कोई चीज सख्त है या फ्लेक्सिबल है, कोई चीज फ्लो कर सकती है या नहीं कर सकती है, किसी चीज की डेंसिटी मतलब घनत्व, ठीक है, किसी चीज का मेल्टिंग पॉइंट, बॉइलिंग पॉइंट, ये सारे ऐसे क्वालिटीज हैं जो हम बाहर से ही देख के पता लगा सकते हैं। इसलिए ऐसी क्वालिटीज को हम फिजिकल प्रॉपर्टीज का नाम देते हैं। फिजिकल मतलब बाहरी रंग रूप कैसा है, ठीक है, समझ में आया। The interconversion of states is a physical change. यहां पर एक चीज बताया गया है कि भाई अगर किसी भी मैटर का अगर हम स्टेट चेंज करते हैं, यानी आइस, आइस क्या है, आइस एक तरीके का सॉलिड है, हम अगर इस आइस को वाटर में बदल दें तो इसका स्टेट चेंज हो गया, ठीक है, लिक्विड हो गया। लेकिन एक बात याद रखना कि the interconversion of state जो होता है वो एक तरीके का फिजिकल चेंज है। मतलब अगर आप आइस को वाटर में बदल देते हो तो ये एक तरीके का क्या है, फिजिकल चेंज है, क्योंकि ये रिवर्सिबल है। वाटर को दोबारा हम आइस में कन्वर्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर स्टेट बदलता है किसी चीज का, मतलब सॉलिड से लिक्विड, लिक्विड से गैस हो जाता है कोई चीज, मतलब वो फिजिकल चेंज हो रहा है, ठीक है। क्यों? Because these changes occur without a change in composition. यानी अगर किसी चीज का स्टेट ऑफ मैटर चेंज होता है, कोई चीज आइस से वाटर में बन जाता है, मतलब कोई चीज अगर सॉलिड से लिक्विड में कन्वर्ट हो जाता है, इसका मतलब क्या है, उनका कॉम्पोजिशन चेंज नहीं हुआ है। यहाँ पर भी ये वाटर ही था, एक तरीके का वाटर ही था, और यहाँ भी ये एक तरीके का वाटर ही है। ऐसा तो है नहीं ना कि आइस से वाटर कन्वर्ट होने के बाद ये ऑयल बन गया, ऐसा तो है नहीं ना, इनका कॉम्पोजिशन तो एक ही है ना, इसलिए ये क्या कहलाते हैं, इसलिए ये फिजिकल चेंजेस कहलाते हैं। And no change in the chemical nature of the substance. Ice से वाटर में बदलते टाइम भाई आइस का कोई केमिकल प्रॉपर्टी तो चेंज हुआ नहीं है ना, ऐसा थोड़ी है कि ये आइस जाकर वाटर में ऑयल बन गया, ऐसा तो है नहीं ना, केवल इनका रंग रूप चेंज हुआ है, इसलिए इनको हम फिजिकल चेंजेस कहते हैं। Although ice, water and water vapour all look different and display different physical properties, they are chemically the same. कह रहा है कि भाई जो हमारा आइस होता है, जो हमारा वाटर यानी, अ, लिक्विड होता है, जो हमारा वाटर वेपर होता है, इनका जो, अ, फिजिकल प्रॉपर्टीज है ये अलग-अलग होता है, डिफरेंट होता है। मतलब आइस क्या होते हैं, सॉलिड होते हैं, वाटर क्या होते हैं, लिक्विड होते हैं, वाटर वेपर क्या होता है, गैस होता है, इनका शेप भी अलग-अलग होता है। तो इनके बाहरी फिजिकल प्रॉपर्टीज अलग-अलग हो सकते हैं, लेकिन इनका केमिकल नेचर बिल्कुल सेम है। ये सॉलिड है तब भी वाटर का ही फॉर्म है, लिक्विड है तब भी वाटर का ही फॉर्म है, और गैस है तब भी ये वाटर का ही फॉर्म है। मतलब अगर किसी चीज का स्टेट चेंज करते हैं हम, उसको सॉलिड से लिक्विड में बदलते हैं या लिक्विड से गैस में बदलते हैं, तो केवल फिजिकल चेंज होता है, केमिकल चेंज नहीं होता। समझ में आया? चलो आगे बढ़ते हैं, कुछ और चीजें हैं इस पर्टिकुलर टॉपिक से जिसे हमें फिनिश करना है। आगे क्या बताया गया है कि both water and cooking oil are liquid but their chemical characteristics are different. अगर हम पानी की बात करें और खाना बनाने वाले तेल की बात करें, अपने दिमाग में एज्यूम कर लो, वाटर, वाटर बॉटल जो हम पीते हैं पानी, और जो कुकिंग ऑयल जो मम्मी, अ, सरसों का तेल यूज करती है खाना बनाने के लिए, दोनों अपने दिमाग में रख लो, ठीक है। अब इसी से रिलेटेड बातें की गई हैं कि भाई जो पानी है और जो खाना बनाने वाला तेल है, ये दोनों होता तो लिक्विड है,
लेकिन इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज अलग-अलग है। वाटर अलग काम में आता है, कुकिंग ऑयल अलग काम में आता है। वाटर का जो कलर है, टेस्ट है, वो अलग है। कुकिंग ऑयल का जो कलर है, टेस्ट है, वो अलग है। इनकी इनफ्लेमेबिलिटी भी अलग होती है। भाई वाटर क्या होता है, वो आग को बुझाने के लिए काम में आता है, लेकिन वहीं पर कुकिंग ऑयल वो उससे और ज्यादा आग लग सकती है। अगर कहीं आग लगी है उसमें तुम तेल डाल दो, तुम देखो और आग लग जाएगी, लेकिन वहीं पर पानी डाल दो क्या होगा, वो आग बुझ जाएगी। तो वाटर और कुकिंग ऑयल दोनों हैं लिक्विड, इनकी फिजिकल प्रॉपर्टीज मतलब बाहर से देखने में एक ही जैसे हैं, लेकिन इनकी केमिकल कैरेक्टरिस्टिक्स अलग-अलग होते हैं। We know that oil burns in air. हम जानते हैं कि भाई जो हमारा कुकिंग ऑयल होता है, अगर हम उसे गर्म करें ना, तो जैसे ही वो एयर के कांटेक्ट में आएगा, ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आएगा, उसमें आग लग जाएगी। लेकिन वहीं पर पानी की बात कर लो, वाटर की बात कर लो, वाटर आग को बुझाता है ना कि आग को लगाता है। ठीक है, it is the chemical property. ऐसा क्यों है ऑयल और वाटर में ऐसा फर्क क्यों है? दोनों तो हैं लिक्विड ही, लेकिन इनमें इतना डिफरेंस क्यों है? क्योंकि भाई इनकी केमिकल प्रॉपर्टीज अलग है। ऑयल की केमिकल प्रॉपर्टीज अलग हैं, वाटर की केमिकल प्रॉपर्टीज अलग हैं, इसलिए वाटर अलग काम में आता है और ऑयल अलग काम में आता है। तो आपको इतना तो समझ में आ गया होगा कि फिजिकल प्रॉपर्टीज से क्या होता है और केमिकल प्रॉपर्टीज से क्या होता है। फिजिकल प्रॉपर्टीज केवल बाहर से दिखने में कोई चीज कैसी है और केमिकल प्रॉपर्टीज मतलब अंदर से उनका काम क्या है। गॉट इट? समझ में आया? Burning is a chemical change. अगर किसी चीज में आग लगती है तो वो एक तरीके का केमिकल चेंज होता है, क्योंकि वो क्या होता है, वो इरिवर्सिबल होता है। अगर किसी चीज में आग लग जाए तो वो रिवर्स नहीं किया जा सकता, वो वापस नहीं लाया जा सकता। तो बर्निंग जो है वो एक तरीके का केमिकल चेंज होता है। और जब किसी चीज में आग लगती है ना, तो होता क्या है, one substance reacts with another to undergo a change in chemical composition. होता क्या है कि फॉर एग्जांपल अगर किसी चीज में भी आग लग गई, जैसे पेपर में आग लग गई मान लो, पेपर में आग कैसे लगती है, हम इसको गर्म करते हैं। क्या करते हैं, हम पेपर को गर्म करते हैं माचिस से या किसी भी चीज से, तो तुरंत वन सबस्टेंस, ये पेपर गर्म होते ही ऑक्सीजन के कांटेक्ट में आता है, जिससे इसके अंदर केमिकल कॉम्पोजिशन चेंज हो जाता है। मतलब जो पेपर है जो पहले लकड़ी से बना हुआ था, वो अब कुछ देर बाद एशेस यानी राख बन जाता है। तो इसका केमिकल चेंज हो गया ना। अब हम दोबारा राख से पेपर तो बना नहीं सकते हैं, तो ये क्या है, ये इरिवर्सिबल चेंजेस हैं और इसलिए
बर्निंग एक तरीके का क्या है, केमिकल चेंज कहलाता है, ठीक है। Chemical change brings change in the chemical properties of matter and we get a new substance. अगर किसी चीज में आग लगा दो, किसी चीज को जला दो ना, तो वो बिल्कुल नया ही चीज बन जाता है। अगर तुम पेपर को जलाओगे तो भाई पेपर क्या बन जाएगा, राख बन जाएगा, एश बन जाएगा। तुमने पेपर को देख के कभी सोचा भी नहीं होगा कि ये पेपर इतना काला काला भी बन सकता है, ठीक है। तो केमिकल चेंज होने के बाद हमें बिल्कुल न्यू चीज मिल जाती है। Got it? A chemical change is also called a chemical reaction भी हम कह सकते हैं। अगर कोई चीज केमिकली चेंज होती है, अगर कोई चीज बिल्कुल से दिखने में अलग हो जाती है, तो तुम उसे केमिकल चेंज कह सकते हो या इसको हम केमिकल रिएक्शन भी कह सकते हैं, ठीक है। अब बर्निंग भी एक तरीके का केमिकल रिएक्शन है। देखो ना, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज यहाँ पर दी गई है, कह रहा है कि during burning of a candle both physical and chemical changes take place. यानी जब कभी भी मोमबत्ती जलती है, मोमबत्ती जलती, मोमबत्ती कैसे जलती है, ये मोमबत्ती का फ्लेम हो गया, ठीक है, मोमबत्ती कुछ ऐसे ही तो जलती है ना मेरे भाई, बिल्कुल ऐसे ही जलती है। तो कह रहा है कि भाई मोमबत्ती का जलना ना फिजिकल चेंज भी है और केमिकल चेंज भी है। कैसे, क्या तुम पता लगा सकते हो? बिल्कुल पता लगा सकते हैं यार। देखो जो ये वैक्स है ना, जब यहां पर जलता है तो ये वैक्स भी क्या होता है, मेल्ट होता है, पिघलता है। तो जब ये मेल्ट होता है ना, वापस से जब ये ठंडा हो जाएगा तो ये वापस वैक्स बनाया जा सकता है। इसलिए ये क्या है, ये एक तरीके का फिजिकल चेंज है। लेकिन ये जो ऊपर वाला वैक्स होता है, मोमबत्ती होता है, ये ऊपर वाला जो हिस्सा होता है ना, वो धीरे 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 यहां पर चला जाता है, जिससे स्मोक बन जाता है, स्मोक बन जाता है, लाइट में कन्वर्ट हो जाता है, ठीक है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस भी निकलती है। तो ये सारी चीजों में जो वैक्स स्पेंड हो जाता है वो तो दोबारा वापस नहीं आ सकता ना, तो इसलिए यहां पर केमिकल चेंज भी है, ठीक है। फिजिकल चेंज कैसे है, क्योंकि ये जो नीचे वाला वैक्स है ये मेल्ट होता है, फिर दोबारा जब उसे हम ठंडा करेंगे तो वो वापस वैक्स बन जाएगा, ठीक है। तो ये एक तरीके का फिजिकल चेंज भी है। केमिकल चेंज कैसे है, क्योंकि ये जो टॉप लेयर का वैक्स है ना, ये यूज्ड अप हो जाता है स्मोक यानी धुआं देने में, लाइट देने में, अ, सी ओ टू भी निकलता है बर्निंग ऑफ कैंडल के टाइम में, ठीक है, कुछ अनबर्न्ड कार्बन भी निकलते हैं। तो ये जो कुछ वैक्स है ना, वो ये स्मोक, लाइट, सी ओ टू को निकालने में वेस्ट हो जाता है, वो तो वापस नहीं ले जाया जा सकता, वो वापस वैक्स नहीं बनाया जा सकता, इसलिए वो केमिकल प्रॉपर्टी यानी केमिकल चेंज है और फिजिकल चेंज भी है। तो I hope आपको समझ में आ गया होगा। अगेन हमारे पास क्वेश्चंस आ गए हैं और ये फिर से वही इंटेक्स्ट क्वेश्चंस हैं, लेकिन इस बार जो टॉपिक है वो फिजिकल और केमिकल चेंजेस से है। यानी इस बार जो क्वेश्चंस हैं हमारे पास ना, हमें ये बताने हैं, ये जितने भी एग्जाम्पल्स यहाँ पर दिए हैं, हमें बस इतना बताना है कि इन एग्जाम्पल्स में से कौन सा एग्जाम्पल केमिकल चेंज वाला है और कौन सा एग्जाम्पल फिजिकल चेंज वाला है। देखो मैं फिर से तुम्हें क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले बता देता हूं भाई, इन एग्जाम्पल्स को पढ़ने के बाद अगर तुम्हें लगता है कि कोई नई चीज बन गई है, बिल्कुल कोई न्यू चीज बन गई है, समझ जाना वो केमिकल चेंज है। और अगर कोई ऐसी चीज है जो पुरानी ही है, बस उसका शेप चेंज हो गया हो या साइज चेंज हो गया हो, तो समझ जाना वो फिजिकल चेंज है। ठीक है, चलो एक एक करके पढ़ेंगे। कटिंग ऑफ ट्रीज, पेड़ों का कटना। तो भाई जब पेड़ है तो वो लकड़ी है, अब तुम उस पेड़ को काट दो तब भी तो वो लकड़ी ही रहेगी ना, ऐसा थोड़ी है कि भाई पेड़ कटने के बाद कुछ और बन जाता है, नहीं है ना। तो ये कौन सा चेंज है? फिजिकल चेंज है। ठीक है, melting of butter in a pan, मक्खन, मक्खन को अगर तुम अपने, अ, कढ़ाई में रख दो तो वो पिघल जाता है, लिक्विड बन जाता है, लेकिन फिर से जैसे ठंडा होता है बटर, वो वापस सॉलिड बटर बन जाता है। इसमें कुछ केमिकल चेंज तो हुआ नहीं है ना, केवल शेप एंड साइज चेंज हुआ है, कोई नई चीज नहीं बनी है, इसलिए ये भी क्या है, फिजिकल चेंज है। रस्टिंग ऑफ एलमीरा, अलमारी लोहे का होता है और अगर उस अलमारी में जंग लग जाए, रस्ट लग जाए, तो वो कौन सा चेंज हो जाता है, केमिकल चेंज हो जाता है। क्यों? क्योंकि भाई लोहा ना रस्टिंग के बाद आयरन ऑक्साइड बन जाता है, नई चीज बन जाती है। एलमीरा आयरन है, रस्टिंग के बाद वो आयरन ऑक्साइड बन जाता है, नई चीज बन जाती है, इसलिए वो केमिकल चेंज है। ठीक है, boiling of water to form steam, भाई वाटर वाटर वेपर में कन्वर्ट हो जाता है, लेकिन होता तो वो वाटर ही है ना। अब देखो जहां पर भी भाप निकल रहा हो, जैसे कहीं तुम अगर पानी गर्म कर रहे हो और भाप निकल रहा है, तो अगर उस भाप, उस वेपर में आप हाथ लगाओगे ना, तो वो वापस वेपर लिक्विड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो यहाँ पर कुछ नई चीज तो बनी नहीं है ना, वाटर बस वाटर ही है, बस अपना स्टेट चेंज करा है इसने, जो पहले लिक्विड था वो बस गैस बन गया है। तो ये भी क्या है, फिजिकल चेंज है हमारा। Passing of electric current through water and the water breaking down into hydrogen and oxygen gases. देखो वाटर हमारा दो नई चीजों में कन्वर्ट हो गया है, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन में। यहां पर नई चीज बनी है, मतलब कौन सा चेंज है, केमिकल चेंज है। जहां पर नई चीज बन जाए समझ जाओ वहां पर कौन सा चेंज है, केमिकल चेंज है। ठीक है, dissolving common salt in water, भाई कॉमन सॉल्ट तो सॉलिड होता है, जब वो वाटर में मिक्स करेंगे तो वो बिल्कुल अलग अलग चीज बन जाएगी, वो शुगर सोल्यूशन बन जाएगा। नई चीज बनी है ना, इसलिए ये केमिकल चेंज है। भाई नमक को पानी में डालोगे तो नमक पानी दो नई चीज हो गई ना, है कि नहीं? तो ये एक तरीके का केमिकल चेंज है। मेकिंग अ फ्रूट सैलड, मान लो तुम, अ, कोई भी फ्रूट है, एप्पल है, बनाना है, अब उसको तुम सैलड बना रहे हो, उसका काट दे रहे हो उसे, तो उसमें कुछ नई चीज तो बन रही, बन नहीं रही है। वो हमारा बनाना पहले भी था, अब भी बनाना ही है, बस उसका शेप चेंज हो गया है। तो ये भी एक क्या है, फिजिकल चेंज है। Burning of paper and wood, लकड़ियों का जलना, पेपर का जलना। भाई पेपर और लकड़ियां जलने के बाद ना बिल्कुल नई चीज बन जाती है, राख बन जाती है। तो नई चीज बनी है, इसलिए ये क्या है, केमिकल चेंज है। तो हमने बहुत ही आसानी से पता लगा लिया कि कौन सा फिजिकल है और कौन सा केमिकल है। बस एक बात याद रखना, जिसमें कुछ नई चीज बन रही है समझ जाओ केमिकल है, और वही पुरानी चीज ही है, बस उसका शेप एंड साइज चेंज हो रहा है, तो समझ जाओ फिजिकल चेंज है। Got it. अब क्वेश्चन नंबर 2 भी देख लेते हैं कि try segregating the things around you as pure substances और मिक्सचर्स। अपने अगल-बगल की चीजें, जितनी भी चीजें तुम देखते हो अपने अगल-बगल, उसमें से प्योर कौन सी है और मिक्सचर्स कौन सी हैं, ये आपको पता लगाना है। चलो मैं एक एक एग्जांपल दे देता हूं। जैसे शुगर हो गया, शुगर क्या है, शुगर एक तरीके का प्योर सब्सटेंस है। सॉल्ट हो गया, सॉल्ट भी क्या है, एक तरीके का प्योर सब्सटेंस है। और वहीं पर जो हम नींबू पानी बनाते हैं, लेमोनेड, लेमोनेड क्या है, एक तरीके का मिक्सचर है, लेमन और सॉल्ट और वाटर का मिक्सचर है लेमोनेड, ठीक है। मिल्क, दूध हम पीते हैं, दूध भी एक तरीके का मिक्सचर है, इसमें फैट, प्रोटीन, कैल्शियम, अलग-अलग चीजें होती हैं, ठीक है। तो मैंने तो कुछ एग्जांपल्स दे दिए, अब आप और भी एग्जांपल्स यहाँ पर लिख सकते हो जो तुम्हारे अगल-बगल हो, जो तुम्हें प्योर लगती हो वो प्योर वाले कैटेगरी में लिखना, जो तुम्हें मिलावटी लगती हो, मिक्सचर लगती हो, वो मिक्सचर वाली कैटेगरी में रखना। Got it? चलो
now we will move to अगला टॉपिक ऑफ दिस चैप्टर, और ये इस चैप्टर का लास्ट टॉपिक भी होने वाला है। इस टॉपिक में हम सीखेंगे कि भाई साहब प्योर सबस्टेंसेस कितने तरीके के होते हैं, यानी शुद्ध चीजें कितने प्रकार की होती हैं, ठीक है। चलो क्या लिखा है, अ, पहले मैं आपको बता देता हूं कि प्योर सबस्टेंसेस तुम कहोगे किसे, डेफिनेशन क्या है प्योर सबस्टेंसेस की। हमेशा याद रखना, ऐसे सबस्टेंसेस जो केवल सिंगल कंपोनेंट से बने हो, जो केवल सिंगल कंपोनेंट से बने हो, उन्हें हम प्योर सबस्टेंसेस कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर आपके पास सॉल्ट हो गया, शुगर हो गया, ये सभी हमारे प्योर सबस्टेंसेस हैं। क्यों? क्योंकि इनके अंदर केवल सिंगल टाइप ऑफ कंपोनेंट है। शुगर है तो शुगर के कंपोनेंट है, सॉल्ट है तो सॉल्ट के कंपोनेंट है, ठीक है। अब कितने तरीके के होते हैं pure substances? On the basis of their chemical composition substances, जहां कहीं भी सबस्टेंसेस वर्ड लिखा हो समझ जाना प्योर सबस्टेंस की बात हो रही है। Got it? चलो, तो कह रहा है कि भाई केमिकल कॉम्पोजिशन के आधार पर हमने सबस्टेंसेस को क्लासिफाई करा है, एक एलिमेंट के रूप में और दूसरा कंपाउंड के रूप में। मतलब दो तरीके के हमारे प्योर सबस्टेंसेस होते हैं, पहला एलिमेंट और दूसरा
कॉम्पाउंड्स। हमने मिक्सचर्स के भी टाइप्स पढ़े थे। मिक्सचर्स कितने तरीके के होते हैं? दो, homogeneous mixtures and heterogeneous mixtures. बिल्कुल ऐसे ही प्योर सब्सटेंसेस भी दो तरीके के होते हैं। पहला हो गया हमारा एलिमेंट और दूसरा हो गया कॉम्पाउंड्स। अब चलो एक एक करके इनके बारे में पढ़ते हैं। चलो पहले टाइप का प्योर सब्सटेंस पढ़ते हैं जिसे हम एलिमेंट्स कहते हैं। चलो जानेंगे कि भाई एलिमेंट्स नाम कैसे पड़ा, किसने नाम दिया इसे और किसे कहते हैं एलिमेंट्स। सबसे पहले रॉबर्ट बॉयल नाम का एक साइंटिस्ट था जिसने ये एलिमेंट टर्म यूज करा था। कब किया था? 1661 में। हमेशा याद रखना प्योर सब्सटेंसेस दो तरीके के होते हैं। पहला एलिमेंट, एलिमेंट नाम कैसे पड़ा? रॉबर्ट बॉयल ने सबसे पहले 1661 में एलिमेंट नाम लिया था। कैसे लिया था? रॉबर्ट बॉयल ना सभी मैटर को छोटा-छोटा तोड़कर देख रहे थे, वो अलग-अलग चीज ले रहे थे, उसे तोड़ रहे थे, उसे तोड़ रहे थे, उसे तोड़ रहे थे। उन्हें एक ऐसा छोटी सी चीज मिली, एक ऐसा पार्टिकल मिला मैटर के अंदर से जिसे वो तोड़ नहीं सकते थे, जिसे वो और छोटा नहीं बना सकते थे। अब ये सबसे छोटी चीज थी, छोटी चीज को हम एलिमेंट्री भी कहते हैं। क्या कहते हैं? एलिमेंट्री भी कहते हैं। इसलिए इस एलिमेंट्री वर्ड से हमने एलिमेंट नाम दे दिया, मतलब ऐसी चीज जो सबसे ज्यादा छोटी हो और उसको और तोड़ा ना जा सके। ठीक है, अब इस डेफिनेशन को आगे एंटोइन लॉरेंट लेवोसियर ने किया। ये भी एक साइंटिस्ट थे, फ्रेंच के केमिस्ट थे ये, मतलब फ्रेंच देश है ना फ्रांस हमारा, फ्रांस के केमिस्ट थे, उनका नाम था एंटोइन लॉरेंट लेवोसियर। इन्होंने क्या किया, इन्होंने एक्सपेरिमेंट करके एलिमेंट की डेफिनेशन हमें समझाई। एलिमेंट की डेफिनेशन क्या है? इन्होंने कहा कि भाई एन एलिमेंट, एक एलिमेंट क्या होता है, ये बेसिक फॉर्म ऑफ मैटर होता है, मतलब किसी भी मैटर, किसी भी चीज का जो सबसे छोटी इकाई, जो सबसे बेसिक यूनिट होता है, जो और किसी टुकड़ों में तोड़ा ना जा सके किसी भी केमिकल रिएक्शन से, ऐसी चीजों को हम एलिमेंट कहते हैं। फिर से समझो, इंग्लिश में पढ़ते हैं। इंग्लिश में क्या है, इन्होंने कहा कि भाई an element as a basic form of matter. Element क्या है? मैटर का सबसे छोटी इकाई है, सबसे बेसिक फॉर्म है, that can not be broken down into simpler substances, जिसे हम और छोटा नहीं बना सकते हैं, और छोटे टुकड़े में तोड़ नहीं सकते हैं, चाहे हम केमिकल रिएक्शन का यूज कर लें, चाहे हम फिजिकल रिएक्शन का यूज कर लें, ऐसी चीज को हम एलिमेंट का नाम देंगे। ठीक है, तो एलिमेंट के बारे में तुम्हें एक चीज तो पता चल गई कि एलिमेंट सबसे छोटी इकाई है, दूसरा उसे हम तोड़ नहीं सकते हैं किसी भी केमिकल रिएक्शन से। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं, लेट्स मूव फॉरवर्ड। अब एलिमेंट्स कितने तरीके के हो सकते हैं? देखो elements can be normally divided into three types. Number one is metal, Number 2 is non metal and number 3 is metalloids. तुम्हें कुछ याद आ रहा है क्या? तुमने कहीं तो इसे देखा होगा, मेटल्स नाम सुना होगा, नॉन मेटल भी सुना होगा, मेटलॉइड भी सुना होगा। चैप्टर नंबर 4 था ये, क्लास 8 में अगर आपने पढ़ा होगा, चैप्टर नंबर 4 था मेटल एंड नॉन मेटल। ठीक है, तो एलिमेंट कितने तरीके के होते हैं? मेटल, नॉन मेटल और मेटलॉइड्स। तुमने पीरियोडिक टेबल में मेटल्स को भी देखा होगा, नॉन मेटल्स को भी देखा होगा और मेटलॉइड्स को भी देखा होगा। ठीक है, एलिमेंट्स मैं आपको बता दूं कि आज प्रेजेंट डे की बात कर रहा हूं, आज तक लगभग 118 एलिमेंट्स ढूंढे जा चुके हैं। हम ह्यूमंस 118 एलिमेंट्स के बारे में आज तक जानते हैं। वो सभी एलिमेंट्स या तो मेटल्स हैं या तो नॉन मेटल्स हैं या मेटलॉइड्स हैं। ठीक है, अब मेटल्स की प्रॉपर्टीज सबसे पहले हम पढ़ते हैं कि भाई जो मेटल्स होते हैं वो ये सारी प्रॉपर्टीज शो करते हैं। कौन-कौन सी property? They have a lustre. जितनी भी मेटल्स होते हैं वो चमकदार होते हैं, चाहे तुम लोहा की बात कर लो, चमकता है कि नहीं चमकता? बिल्कुल चमकता है। तुम गोल्ड यानी सोना का बात कर लो, चमकता है कि नहीं चमकता? बिल्कुल चमकता है। ठीक है, दूसरी प्रॉपर्टी क्या है कि दे हैव सिल्वरी ग्रे और गोल्डन येलो कलर। जितने भी मेटल्स होते हैं या तो वो सिल्वर ग्रे कलर के होते हैं, जैसे चांदी होता है, चांदी का कलर क्या होता है? सिल्वर ग्रे, या तो वो गोल्डन येलो कलर के होते हैं। ऑलमोस्ट केवल इन्हीं दो कलर में आपको सारे मेटल्स मिल जाएंगे। तो ये है दूसरी प्रॉपर्टी। तीसरी, they conduct heat and electricity. भाई जितने भी मेटल्स होते हैं ना वो good conductors of heat and electricity होते हैं, यानी उनमें आग जल्दी लग सकती है और इलेक्ट्रिसिटी यानी बिजली के झटके भी आसानी से लग सकते हैं। ठीक है, तो they are good conductor of heat and electricity. तो तीसरी प्रॉपर्टी भी हमने समझ ली। हमारा फोर्थ प्रॉपर्टी है कि भाई जितने भी मेटल्स होते हैं दे आर डक्टाइल। डक्टाइल का मतलब they can be drawn into wires. Metal को हम आसानी से स्ट्रेच करके वायर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। हमारे फैंस में सिल्वर का यूज होता है, सिल्वर वायर्स का यूज होता है। अब ये सिल्वर एक मेटल है, सिल्वर के वायर कैसे बनाए गए? क्योंकि भैया सिल्वर हमारा डक्टाइल है ना, इसको हम स्ट्रेच कर सकते हैं और वायर्स में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो जितने भी मेटल्स होते हैं वो सभी डक्टाइल होते हैं। आगे बात करते हैं, दे आर मैलिएबल ऑल्सो, यानी जितनी भी मेटल्स हैं उन्हें हम हथौड़े से ठोक पीट कर अलग-अलग शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं, चाहे हम उन्हें शीट्स में कन्वर्ट कर दें, पतले-पतले शीट्स में, या हम उन्हें किसी भी शेप में कन्वर्ट कर सकते हैं। जैसे सोना हो गया हमारा, गोल्ड, गोल्ड काफी ज्यादा मैलिएबल होता है, most malleable material present in the earth. ठीक है, गोल्ड, गोल्ड का मम्मी लोग कभी, अ, नेकलेस बनवाती हैं, कभी रिंग बनवाती हैं, कभी चेन बनवाती हैं। ठीक है, तो मेटल्स हमेशा मैलिएबल होते हैं, यानी उन्हें हम हैमर करके किसी शेप में चेंज कर सकते हैं। दे आर सोनोरस ऑल्सो, मतलब जितने भी मेटल्स होते हैं ना वो रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करते हैं, ton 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 आवाज करते हैं। तुम गोल्ड ले लो और गोल्ड को किसी लोहे से ठोको या बीट करो, तुम देखोगे आवाज आएगी। जितने भी मेटल्स है, चाहे लोहा हो गया, सोना, चांदी, कुछ भी हो गया, अगर आप उसे किसी चीज से बीट करते हो ना, हिट करते हो, तो वो रिंगिंग साउंड प्रोड्यूस करता है, ठीक है। तो भैया एग्जाम्पल्स भी देख लो मेटल के, कि मेटल के एग्जाम्पल्स क्या क्या है। मैंने आपको पहले भी बताया, गोल्ड हो गया, सिल्वर हो गया, कॉपर, आयरन, सोडियम, पोटेशियम, ठीक है, हमारा एल्युमिनियम हो गया, ये सभी क्या है, मेटल्स हैं। एक एक्सेप्शन भी है, मरकरी भी हमारा मेटल ही है, लेकिन मरकरी लिक्विड स्टेट में पाया जाता है। रूम टेम्परेचर पर मरकरी लिक्विड स्टेट पर पाया जाता है, यानी अगर हम मरकरी को रूम में रख दें तो वो हमें लिक्विड एकदम पानी की तरह मिलेगा, ठीक है। मरकरी केवल इकलौता एक ऐसा मेटल है जो लिक्विड पाया जाता है, बाकी जितने भी मेटल्स हैं वो काफी हार्ड होते हैं, वो बिल्कुल सॉलिड होते हैं। समझ में आया? अच्छा, एलिमेंट्स तीन तरीके के होते हैं। मेटल्स तो हमने पढ़ लिया, नॉन मेटल्स की भी प्रॉपर्टी पढ़ लो। Non metals usually show some of और all of the following properties. Non metals की भी कुछ प्रॉपर्टीज हैं। Number one, they display a variety of colours, मतलब जितने भी नॉन मेटल्स होते हैं उनका अलग-अलग अपना अपना कलर होता है, वो ऐसा नहीं है कि एक ही कलर के होते हैं, ठीक है। जैसे हमने मेटल्स पढ़ा, हमने मेटल्स यहाँ पर पढ़ा ना, मेटल्स केवल सिल्वरी ग्रे कलर के हो सकते हैं या गोल्डन येलो, लेकिन नॉन मेटल्स में ऐसा नहीं है, they can be of variety of colours. जैसे फॉस्फोरस, कभी रेड फॉस्फोरस होता है, कभी व्हाइट फॉस्फोरस होता है। पोटेशियम तो चलो हमारा मेटल है, जितने भी नॉन मेटल्स होते हैं वो अलग-अलग कलर के ही आपको मिलेंगे, ठीक है। ग्रेफाइट हो गया हमारा, ग्रेफाइट ब्लैक कलर का कभी हो जाता है, कभी व्हाइट कलर का हो जाता है, तो अलग-अलग कलर के होते हैं नॉन मेटल्स। एक और चीज है कि भाई जितनी भी नॉन मेटल्स हैं वो poor conductor of heat and electricity है, यानी इनमें बिजली के झटके नहीं लगते हैं और ये आसानी से आग भी नहीं पकड़ पाते, इनमें जल्दी से आग भी नहीं लगती है। जैसे तुम, अ, ऑक्सीजन की बात कर लो, ऑक्सीजन एक तरीके का गैस है हमारा, हाइड्रोजन की बात कर लो एक तरीके का गैस है, ये सभी नॉन मेटल है, ठीक है। नॉन मेटल में इलेक्ट्रिसिटी नहीं कंडक्ट होती है। दे आर नॉन लस्चरस, यानी नॉन मेटल्स चमकते नहीं हैं, दे डू नॉट साइन, ना तो वो सोनोरस होते हैं, ना तो वो टन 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 की आवाज प्रोड्यूस करते हैं, रिंगिंग साउंड भी वो प्रोड्यूस नहीं करते। एंड थर्ड थिंग कि वो मैलिएबल भी नहीं होते हैं, मतलब नॉन मेटल्स को हम किसी और शेप में भी कन्वर्ट नहीं कर सकते हैं, ठीक है। नॉन मेटल्स को अगर तुम हथौड़ी से मारोगे ना टूट जाएगा। जैसे कोयला, कोल, कोल क्या है, एक तरीके का नॉन मेटल है जिसे हम किसी और शेप में कन्वर्ट नहीं कर सकते, टूट जाएगा वो, ठीक है। एग्जांपल्स देख लो नॉन मेटल्स के, हाइड्रोजन गैस है, नॉन मेटल है, ऑक्सीजन गैस है, नॉन मेटल है, आयोडीन हो गया, कार्बन हो गया, ब्रोमीन, क्लोरीन, ये सभी नॉन मेटल्स के एग्जांपल्स हैं। आई थिंक आपको समझ में आ गया, आ गया होगा। सम एलिमेंट्स, कुछ ऐसे भी एलिमेंट्स होते हैं जिनके पास इंटरमीडिएट प्रॉपर्टीज होती हैं, यानी उनके अंदर मेटल्स की भी प्रॉपर्टी होती है और नॉन मेटल्स की भी प्रॉपर्टीज होती हैं। अब ऐसी चीजों को हम क्या कहते हैं? ऐसी चीजों को हम मेटलॉइड्स कहते हैं। मतलब elements having both properties of metal and non metal are known as metalloids. Example हो गया हमारा बोरॉन, सिलिकॉन, जर्मेनियम, ये सब ऐसे, अ, मेटलॉइड्स हैं जिनके पास दोनों प्रॉपर्टी है, मेटल्स की भी और नॉन मेटल्स की भी। ये ऑलराउंडर है, रविंद्र जडेजा है ना, बैटिंग भी कर सकता है, बॉलिंग भी कर सकता है, बिल्कुल ऐसे ही ये मेटल्स भी हैं और नॉन मेटल्स भी हैं। नाम याद रखना, बोरॉन, सिलिकॉन और जर्मेनियम। चलो आगे बढ़ते हैं। अब यहाँ पर यार देखो बॉक्स आ गया, बॉक्स में बड़ी इंपॉर्टेंट चीज दी गई रहती है, 100% 1 मार्क्स के क्वेश्चन पूछे जाते हैं बोर्ड में, ठीक है। The number of elements known at present are more than 100। ये एनसीईआरटी बुक जब छप रही थी तब केवल 100 एलिमेंट्स थे, लेकिन अभी प्रेजेंट डे की अगर बात करें तो 118 एलिमेंट इंसानों ने ढूंढ लिया है, ठीक है। अ, अभी तो ये प्रेजेंट डे की बात है, हम इसी एनसीईआरटी बुक का मानकर चलते हैं। अ, ये कह रहा है कि भाई अब तक 100 एलिमेंट्स खोजे जा चुके हैं, जिसमें से 92, ठीक है, नेचुरली पाए जाते हैं और बाकी जितने 8 बच जाते हैं उसे इंसानों ने बनाया है, ठीक है। लेकिन प्रेजेंट डे की अगर मैं बात करूं, सच्चाई बताऊं तो 118 एलिमेंट अभी तक ढूंढे जा चुके हैं, जिसमें से चौरानवे, 94 नेचुरली अकरिंग है और बाकी जितने बच जाते हैं, कितने बचे, 18 इधर, 6 इधर, हो गया हमारे 24 जो है वो क्या है, वो मैन मेड है। बट हम एनसीईआरटी के हिसाब से ही पढ़ेंगे। एनसीईआरटी के हिसाब से ये है कि 100, अ, हमारे पास टोटल एलिमेंट्स हैं, जिसमें से 92 नेचुरली अकरिंग है, यानी पहले से पाया जाता था, मैन मेड नहीं है ये, और बाकी जितने 8 बच जाते हैं उसे इंसानों ने बनाया है, ठीक है। Majority of elements are solid. 100 elements में से ज्यादातर जो एलिमेंट्स हैं वो सॉलिड रूप में पाए जाते हैं, वो सख्त होते हैं, हार्ड होते हैं। 11 एलिमेंट्स ऐसे हैं जो गैसियस स्टेट में पाए जाते हैं, जैसे oxygen, hydrogen, argon, neon, helium, ठीक है। तो 11 एलिमेंट्स ऐसे हैं जो गैसियस स्टेट में पाए जाते हैं। 2 एलिमेंट्स ऐसे हैं जो लिक्विड स्टेट में पाए जाते हैं, जैसे मरकरी हो गया और ब्रोमीन हो गया। और कुछ ऐसे भी एलिमेंट्स हैं जैसे गैलियम, सीजियम, ये लिक्विड बन जाते हैं। मतलब रूम टेम्परेचर हमारा कितना होता है, लगभग 292 केल्विन होता है, ठीक है। थोड़ी सी गर्मी बढ़ी, अगर 303 केल्विन तक गर्मी चली गई ना, तो ये ऑटोमेटिक गैलियम और सीजियम दो ऐसे एलिमेंट्स हैं जो होते तो सॉलिड फॉर्म में हैं, लेकिन गर्मी बढ़ने से ये लिक्विड फॉर्म में बदल जाते हैं, ठीक है। तो I hope आपने ये सारे पॉइंट्स अच्छे से समझ लिए होंगे। अब हमारा आखिरी टॉपिक आता है इस पूरे चैप्टर का कि भाई साहब कंपाउंड्स तुम किसे कह सकते हो। देखो सीधा सीधा डेफिनेशन लिखा गया है कि a compound is a substance composed of two और मोर एलिमेंट्स, यानी दो या दो से अधिक एलिमेंट से मिलकर हमारे कंपाउंड बनते हैं, chemically combined with one another in a fixed proportion. मैं तुम्हें एग्जांपल देता हूं, H2O, H2O क्या है हमारा, एक तरीके का कंपाउंड है। और भी हो गया हमारा CO2 हो गया, ये भी क्या है, एक तरीके का कंपाउंड है। मतलब कंपाउंड क्या है कि कंपाउंड एक ऐसी चीज होती है जो दो या दो से अधिक एलिमेंट से मिलकर बनी हो। देखो ये ऑक्सीजन प्लस हाइड्रोजन दो, दो एलिमेंट से मिलकर बना है। ये भी देखो कार्बन प्लस ऑक्सीजन दो एलिमेंट से मिलकर बना है। तो कंपाउंड किसे कहते हैं, दो या दो से ज्यादा एलिमेंट से मिलकर बनने वाले नई चीज को हम कंपाउंड कहते हैं। ठीक है, अब देखो यार यहाँ पर जो कुछ भी है, ये एक्टिविटी एक्टिविटी जो कुछ भी है ना, ये फालतू दिया गया है क्योंकि कंपाउंड तो हम समझ गए हैं ना। अब एक और मेन चीज है जो हम समझ लेते हैं कि मिक्सचर्स और कंपाउंड्स में फर्क क्या होता है। चलो एक एक करके समझते हैं। सबसे नंबर वन कि जो एलिमेंट्स या कंपाउंड्स होते हैं वो एक दूसरे से मिक्स होते हैं तब जाकर मिक्सचर बनता है, और मिक्सचर में कोई नई चीज नहीं बनती है, बस जिन दो चीजों को मिलाया जाता है उसी चीज के मिलावट को हम मिक्सचर कहते हैं। ठीक है, कंपाउंड में क्या है, कंपाउंड में एक एलिमेंट दूसरे एलिमेंट के साथ रिएक्ट करके नया कंपाउंड यानी नई चीज बनाता है। तो सबसे पहली चीज, मिक्सचर में कोई नई चीज नहीं बनती, लेकिन कंपाउंड में नई चीज बनती है। आपको ये टेबल याद करना होगा क्योंकि मिक्सचर एंड कंपाउंड्स में डिफरेंस लिखने को एग्जाम में आते हैं। ठीक है, नंबर टू की भाई जितने भी मिक्सचर होते हैं ना उनका कॉम्पोजिशन अलग-अलग हो सकता है, मतलब जितने भी मिक्सचर्स होते हैं वो अलग-अलग चीजों से मिलकर बन सकते हैं, लेकिन composition of each new substance यानी कंपाउंड के कंपोजिशन की बात करें तो भाई कंपाउंड का कंपोजिशन हमेशा फिक्स होता है। जैसे H two O, H two O, two mole of hydrogen and one mole of oxygen, यहां पर कंपोजिशन फिक्स है कि नहीं फिक्स है? ठीक है, तो कंपाउंड का कंपोजिशन हमेशा फिक्स होता है, लेकिन मिक्सचर का कंपोजिशन फिक्स नहीं होता है, वेरिएबल होता है। Now third is what, a mixture shows the properties of the constituent substances, यानी जो मिक्सचर होते हैं, जो मिलावटी चीजें होती हैं, मिलावटी चीजें जिन चीजों से मिलाकर बनी है वो उस चीज की प्रॉपर्टी दिखाती हैं। लेकिन जो कंपाउंड्स होते हैं, जो नई चीजें बनाते हैं हम, जो कंपाउंड्स बनाते हैं हम, उनका टोटली डिफरेंट प्रॉपर्टी होता है। यानी मान लो H2O, मान लो हाइड्रोजन है, ठीक है, अब हाइड्रोजन क्या है, एक तरीके का गैस है। ऑक्सीजन क्या है, ये भी एक तरीके का गैस है। अब अगर इसी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन को तुम मिला दो तो ये वाटर बन जाएगा, जिसकी एकदम बिल्कुल अलग तरीके की प्रॉपर्टी है। ठीक है, तो भैया कंपाउंड की प्रॉपर्टी बिल्कुल अलग होती है, लेकिन मिक्सचर की प्रॉपर्टी अलग नहीं होती है। मिक्सचर वही प्रॉपर्टी शो करते हैं जिन चीज से मिलकर वो बने हुए हैं। ठीक है।
आगे फोर्थ प्रॉपर्टी देखते हैं कि the constituents can be separated fairly by physical method, मतलब जो मिक्सचर्स के अंदर की चीजें होती हैं उनको हम अलग कर सकते हैं फिजिकल मेथड से, फिल्ट्रेशन से, हीटिंग से, अलग-अलग फिजिकल मेथड से हम मिक्सचर के कॉन्स्टिट्यूएंट्स को अलग कर सकते हैं। बट अगर तुम्हें कहा जाए कि दो the constituents can be separated only by chemical और इलेक्ट्रोकेमिकल रिएक्शन, यानी कंपाउंड के अंदर के कॉन्स्टिट्यूएंट्स को अगर आपको अलग करना हो तो फिजिकल मेथड से तो नहीं कर पाओगे, लेकिन हाँ केमिकल मेथड से तुम आराम से कर सकते हो। तो these are the difference between mixtures and compounds. I hope आपको ये पूरा चैप्टर समझ में आ गया होगा। देखो ये जितनी भी चीजें हैं ना, ये सभी चीजें आपको केवल कंपाउंड को समझाने के लिए बताई गई हैं, ठीक है। तो मैंने तो आपको पहले ही बता दिया ना कि कंपाउंड क्या है। कंपाउंड ऐसी चीज होती है जो एक या एक से अधिक एलिमेंट से मिलकर बनी होती है और हमेशा जो इसका प्रपोर्शन होता है वो फिक्स होता है। मतलब कंपाउंड में ना फिक्स नंबर ऑफ कॉन्स्टिट्यूएंट्स होते हैं, fix number of chemical composition होता है। समझ में आया? चलो, तो this is all about this chapter. I hope आपको ये पूरा चैप्टर अच्छे समझ में आया होगा। एक और लास्ट में कुछ चीजें दी गई हैं, पढ़ लेते हैं यार, वरना एक कसक रह जाएगी दिल में, ठीक है। हाँ, ये पूरा चैप्टर का समरी है। पूरा चैप्टर हमारा स्टार्ट हुआ था मैटर से। मैटर कितने तरीके के होते हैं? सॉलिड, लिक्विड और गैस, ठीक है। अब मैटर को दो कैटेगरीज में डिवाइड किया गया है, एक होता है प्योर मैटर और एक होता है मिलावटी मैटर यानी मिक्सचर्स, ठीक है। प्योर सब्सटेंसेस हमने पढ़ा दो तरीके के होते हैं, एलिमेंट, कंपाउंड, और मिक्सचर्स भी दो तरीके के होते हैं, होमोजेनियस और हेट्रोजेनियस। तो ये इस पूरे चैप्टर का रोड मैप है। इस पूरे चैप्टर को हमने ऐसे ही अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड करके पढ़ा। I think हम सब पढ़ चुके हैं, मैटर क्या होता है, प्योर क्या होता है, मिक्सचर क्या होता है, एलिमेंट, कंपाउंड, होमोजेनियस, हेट्रोजेनियस, हम सब पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो चैप्टर कैसा लगा यार मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। I hope आपको चैप्टर अच्छा लगा होगा, सब कुछ समझ में भी आया होगा, ठीक है। तो फटाफट अपनी रिव्यूज दो और वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर करना, वीडियो को शेयर करो अपने दोस्तों के साथ। मिलते हैं कल एक और धमाकेदार चैप्टर के साथ। कल तो नहीं, आपके लिए जल्द ही नया चैप्टर यानी चैप्टर नंबर 6 टिश्यूज चैप्टर हम लेकर आएंगे। तब तक बने रहिए हमारे चैनल Educational Hix पर। मिलते हैं एक और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए सत श्री अकाल एंड जय हिंद।